कई सालों से मसालों के किंग कहलाए जाने वाले महाशय Dharampal Gulati आखिरकार इस दुनिया को अलविदा कह गए, लेकिन अपने पीछे छोड़ गए एक सक्सेस स्टोरी, एक Motivational स्टोरी जो किसी को भी अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करता रहेगा। 27 मार्च 1923 को सियालकोट पाकिस्तान में पैदा हुए थे Dharampal Gulati. 1933 में ही वो अपनी पांचवी पास करने से पहले स्कूल छोड़ चुके थे। उसके बाद उन्होंने छोटे-मोटे बहुत से काम किए, जैसे कि साबुन बेचना, कारपेंटर की नौकरी, कपड़ों की दुकान पे काम किया, लेकिन किसी भी काम में वो ज्यादा दिन नहीं टिके। आखिरकार उन्होंने अपने पिता के मसाले के बिजनेस को अपना लिया। पार्टीशन हुआ तो बड़ी मुश्किल से उनका परिवार अपनी जान बचाकर दिल्ली पहुंचा। वहां पहुंचने पर उनके पास 1500 रुपए थे, जिससे उन्होंने 650 रुपए में एक तांगा खरीदा और उस पर सवारी बिठाकर पैसे कमाते थे। वो अपने तांगे को दिल्ली रेलवे स्टेशन से कुतुब रोड तक ले जाया करते थे। उसके बाद उन्होंने एक 14 बाई 9 फीट का खोखा यानी लकड़ी की दुकान ली और अपना वही पुराना मसाले का बिजनेस शुरू किया। वो अपने मसालों को बिहार और उड़ीसा भेजा करते थे। मसाला इंडस्ट्री के अलावा 1975 में उन्होंने 10 बेड का एक आई हॉस्पिटल भी शुरू किया और धीरे-धीरे इस हॉस्पिटल का वो विस्तार करते चले गए। 20 से 30 बेड, फिर 100 बेड और फिर 300 बेड का हॉस्पिटल बनाया। उन्होंने नई जनरेशन की शिक्षा के लिए स्कूल आदि का भी निर्माण किया। टीवी पर अपने प्रोडक्ट्स के एड में वो खुद ही नजर आते थे, इसलिए उन्हें दुनिया का सबसे उम्र दराज एडवर्टाइजमेंट मॉडल कहा जाता है। उनके एड्स में भारतीय संस्कृति और फैमिली क्लोजनेस को मुख्य रूप से दिखाया जाता रहा। उनका मानना था कि दुनिया को आप अपना बेस्ट दो तो सबसे बेस्ट खुद ब खुद आपके पास आ जाएगी। आज MDH masale हर किसी के किचन की शोभा बढ़ाता है, लेकिन उन्होंने केवल बिजनेस नहीं किया बल्कि समाज के लिए हॉस्पिटल, स्कूल्स आदि का निर्माण भी करवाया। 98 साल की उम्र में उन्होंने आखिरी सांस ली। एक खोखे से शुरू कर इतना बड़ा साम्राज्य बनाने के लिए दृढ़ शक्ति और संकल्प की जरूरत होती है, जो महाशय Dharampal Gulati जी में कूट-कूट कर भरी थी। उनके अच्छे कार्य के लिए उन्हें पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था। इसी तरह की तमाम जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।